हलो एवरीवन वेल्कम टू लोग देखेंगे क्लास सिक्स्ट हिस्ट्री की बुक का चाप्टर सिक्स न्यू क्वेशिन्स एंड आइडियाज इसको हम पूरा कंप्लीट देखेंगे अच्छे से तो अंकास स्कूल ट्रिप अंका जो है वो महराश्ट्र मतलब पूने जो कि महर वहां से वारांडसी घूमने के लिए जा रहे हैं वारांडसी कहा है उत्तरपदेश में और यह जो बच्चे हैं स्कूल के टृपपर जा रहे हैं तो यह जो अंगा है इनके मदर आती है और टीचर से कहती है कि पच्चों को सारनाथ ले जाएं और गौतम बुद्ध के बार हुआ था यह ताइम था जिसमे लोगों की लाइफ में काफी ज्यादा बतलाव आ रही थे हम लोगों की लाइफ में काफी सारे माहाजनपत बन रहे थे जो की पाफी whole पावर्फुल हो गए थे फृप बन के आ रहे थे लोगों की सマ lane gameister कावर की निकल के आघे ऀंकर प yम झ काफी कुछ सोचा और हमें काफी कुछ बताया वो ये जानना चाहते थे थिंकर्स जो है वो ये जानना चाहते है कि उस टाइप क्या हुआ लाइफ में है ना मतबास से पच्छे सो साल पहले क्या चल रहा था दे अलसो वांटी तो ट्राय और फाइंड आउट ट्रू मीनिंग लाइफ के टाइम पेना बहुत जादा चेंज चल रहे थे सोसाइटी में तो बुद्धा का जनब भी इसी समय पर हुआ था बुद्धा जो है वो एक प्रिंस थे अभी हम देखेंगे और वो एक मीनिंग जानना चाहते थे लाइफ का कि हमारी लाइफ जो है जैसे चल रही ह है क्यों चल रही है क्यों होता है ये सब लाइफ में तो इसके लिए उन्होंने काफे कुछ किया था वो ही हम देखेंगे चप्र में बुद्ध जो है वो एक गण से बिलॉंग करते थे एक छोटा सा गण था जिसको साक्य गण कहते हैं इसलिए कहीं पार गौतम बुद्ध क के घर में वो पैदा हुए थे जब वो काफी यंग थे उन्होंने अपनी जो घर के कमफर्ट्स थे वो सारे छोड़ दी और नॉलिज की तलाश में ग्यान की तलाश में वो अपने घर से निकल गए वो उन्होंने वेंडर किया वेंडर का मतलब होता है जगा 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 ढूमते रहे काफी सरे लोगों से मिले काफी सरी support करी बाकी दूसरे thinkers से थिंकर्स हूते हैं असे लोग चिजों के बार में सोचते हैं तो काफी सरे thinkers से उन्होंने discussion करी और finally उनको realization हो गया उन्होंने meditation करी कई दिनों तक और कहाँ पर बैठ कर people का tree है जिसको आज हम बोधी tree कहते हैं अब people के पेड़ के नीचे बैठ करके उन्होंने बोध गया में बोध गया बिहार में एक जगह है वहाँ पर people के पेड़ के नीचे बुद्ध का मतलब होता है wise one यानि की होश्यार ही दिन वें टू सारनाथ इसके बाद जो बोध गया में उनको enlightenment मिला था बोध गया enlightenment उनका हो गया उसके बाद वो सारनाथ गये सारनाथ कहां पर है सारनाथ है वारानसी के पास जहां पर उन्होंने काफी सारे अपने लोगों को जो उन्होंने चीज़ें सीखी जो उन्हें ग्यान की प्राप्ती हुई वो उन्होंने बाकी सारे लोगों को समझाया बताया और बाकी पूरी जिंदगी वो अपनी अलग अलग जगा ट्रैवल करते रहे यह जगह से दूसरे जगह वो जाते रहे अपनी टीचिंग को फैलाने के लिए और फाइनली मतलब उनकी जो डैथ है वो कुशी नारा कुशी नारा एक जगह है वहाँ पर इनकी डैथ हो गई तो इनको इनका जन्म कहां पर हुआ था जन्म जो है बुद्धा का बुद्ध ने हम लोगों को यह सिखाया कि लाइफ जो है वो दुखों से भरी हुई है लाइफ is full of suffering मतलब दुनिया जो है दुख से भरी हुई है और दुख ही है मतलब खुशी नहीं है दुनिया में और उन्होंने पताए इसका कारण क्या है कारण है cravings and desire मतलब पुरी दुखी हो जाते हैं तो हम लोग दुखी क्यों होते हैं क्योंकि हमारे मन में बहुत ही ज़्यादा इच्छाएं है इस वजह से हम दुखी रहते हैं this is caused because we have cravings and desire हम लोग की इच्छाएं बहुत जादा हैं इसकी वजह से हम लोग दुखी रहते हैं which often cannot be fulfilled जो जातर हम लोग पूरी नहीं कर पाते हैं सम्टाइमस इवन वी केट वोट वी वांट कई बार हमें हम जो चाहते हैं वो मिल भी जाता है फिर भी हम सैटिस्फाय नहीं हो पाते हैं अच्छा यह वाली चीज बिलके अब हमें यह चाहिए जैसे कि आपको आप बहुत टाइम से हो सकता है अपने पेरेंट से कह रहे हो कि हमें वाच चाहिए वाच चाहिए आपको वाच मिल जाते हैं तो आपको कोई साइकल चाहिए होते हैं साइकल मिल जाते हैं तो कुछ और चाहिए होता है कि ये भी मिल जाए वो भी मिल जाए बुद्धा ने इसको तनहा या फिर थर्स्ट कहा he thought that this constant craving could be removed by following moderation in everything तो उन्होंने का ये जो craving है ना craving का मतलब होता है इच्छा ये जो इच्छा है कि भई सब कुछ हमें मिल जाए ये मिल जाए वो मिल जाए वो एक मतलब बीच का सा रस्ता हम लोग अपना लेंगे तो हमें दुखों से हम निवारन हमारा हो सकता है दुख हमारे दूर हो सकते हैं he also taught people to be kind बुद्धा ने कहा कि लोग विनम्र रहें दूसरे जैसे इनसान हर कोई चाहता है कि हम मतलब हम क्या चाहता है कि दूसरा हम ऐसाथ अच्छा विवार करें मगर हम यह नहीं सोचते कि हमें भी दूसरों के साथ अच्छा विवार करना चाहिए तो बुद्धा ने सिखाया कि अच्छा विवार करो सब के साथ रिस्पेक्ट करो दूसरों की एनिमल्स की भी रिस्पेक्ट करो अपने से बड़ो के रिस्पेक्ट करो He believed that the results of our actions called karma, whether good or bad affect us in this life and next life और वो आगे मतलब पुर्नर जरम आगे के जिंदकी के बारे में भी कहते हैं कि हमारे जो करम है चाहे वो अच्छे करम हो चाहे वो बुरे करम हो हमें एफेक्ट करते हैं बुरा करोगे तो बुरा होगा बुद्धत taught in language of ordinary people प्राकृत तो एक प्राकृत language होती है ordinary people की language होती है साधारन लोगों की भाषा है प्राकृत उस समय पर प्राकृत बोली जाती थी तो इसी भाषा में बुद्धा ने अपने उपदेश दिये ताकि हर को ही समझ सके। पहले क्या रहाता है वद्धा से पहले प्रशारण किया अपनी धर्म के बार बाताया उस समय क्या धर्म तोड़ना था उस से फिर लोगों को ये बता रहे थे किस तरीके से आमें जिंदगे जी नी चाहिए कैसे हम दुखों को दूर कर सकते हैं तो इन्हों ने अपनी सारे के सारे भाष्यर, अपनी सारे के सारे बाते प्राकृत में दी, प्राकृत उस समय की common language थी He also encouraged people, लोगों को encourage किया सोचने के लिए to think for themselves rather than to simply accept what he said और बुद्धा ने एका कि भाई तुम मेरी भी बात मत मानो, कम से कम सोचो तो कि मैं क्या कह रहा हूँ, क्यूं कह रहा हूँ, पहले उसको खुद से तुम सोचो, तब युस चीज को मानो अब देखिए, the stoop at Sarnath, Sarnath का stoop, यह जो building है दिखाता है, known for as stoop, stoop यह उपड़ वाला होता है built to mark the place where the Buddha first taught his message, तो stoop क्या design करता है, मतलब क्या दिखाता है, stoop की सबसे पहले Buddha ने कहाँ पर अपना message दिया था, stoop pass के बारे में हम chapter 11 में भी देखेंगे, यह देखिए, stoop है, यह दिखाता है कि Buddha ने क्या बताया था, अपने, जो उन्होंने कहते हैं कि उबदेश दिया था, या अच्छे वज़न जो कहे थे, क्या कहे थे, वो stoop दिखाता है story of किशा कौतमी, तो यह देखिए किशा कौतमी की कहानी है, यह famous story है, कि एक बार क्या हुआ था, एक और थी जिसका राम किशा कौतमी था, उसके बेटे की death हो गई थी, तो वो जगए जगए बटक रही थी, लोग के पास जा रही थी, कि कि किसी, मतलब मेरे बेटे को जो है एक मुठी, वो तना सरसो के दाने लाने होंगे, तो औरत खुश हो गई, कि भाई चलो मैं सरसो के दाने कहीं से भी ले आउंगे, मेरे पेटा जिन्दा हो जाएगा, वागर गौतम बुद्ध जो थे, बुद्धा ने उनसे कहा, कि शा कौतमी से, कि मुझे ऐसे घर से, जिन्दगी है, और यह जो मरन है, यह जीना मरना तो लगा ही रहता है, ऐसा कोई घर नहीं है दुनिया में, जहां पर किसी की डेतना होई हो, है ना, तो यही स्टोरी के थ्रू गौतम बुद्ध जो हैं, बता रहे होते हैं, मतलब उस बच्चे की मा को समझा रहे होते हैं, अब आता है उपनिशत, उपनिशत क्या है, अराउंड एट टाइम, बुद्धा वस प्रीचिंग, एंड परहपस लिटल अर्लियर, अजिन्दे इसमें क्या बताया गया है, जिस टाइम गौतम बुद्ध अपने उपदेश दे रहे थे, बाकी कुछ और लोग भी थे, जो क काफी सारे चाहते थे, हम लोग जानना चाहते थे, कि जब सक्रिफाइस परफॉर्म कर रहे बली वग़ज़ा दे रहे हैं, यह हम क्यों करते हैं। और काफी सारे तिंकस ये भी जानना चाहा रहे थे कि क्या हमारा जो यूनिवर्स है इसमें कुछ पर्मनेंट है क्या कोई ऐसे चीज़े जो कभी नहीं मरती हो तो उन्होंने कहा कि वो चीज जो कि कभी नहीं मरती वो आत्मा है या फिर वो soul है या फिर उसको भ्रह्म कहा या फिर universal soul कहा तो कहा ये आत्मा या फिर भ्रह्म आत्मा का मतलब ये भूत वाली आत्मा नहीं कह रहे है यहाँ पर यहाँ पर जो आत्मा है वो एक soul एक person के अंदर एक जीवात्मा होती है देखे इंसान मर जाता तो उसके बाद भी body तो वहीं के वहीं पड़ी रहती है मतलब कुछ तो है ना ऐसा जो इंसान के अंदर होता है जब उसके अंदर जान होती है और जब वो मरता है तो उसमें से निकल जाता है तो उसी चीज को आत्मा कहा गया और एक ब्रह्म कहा गया ब्रह्मन या फिर ब्रह्म कहा गया जो मतलब पूरे जगत की आत्मा है इश्वर कहा गया ठीक है बोथ आत्मा एन ब्रह्मा वर वन ते बिलीव धाट अल्टिमेटली एक तो हर किसी में आत्मा है और एक ब्रह्म है पर अल्टिमेटली फाइनली एक समय पर आ करके आत्मा और भ्रह्म एक ही हो जाती है philosophy है तफ चीज है यह तो भई many of their ideas were recorded in the उपनिशत तो काफ़ी सारे लोगों ने जो काफ़ी कुछ सोचा कि भ्रह्म में कुछ होता है कुछ आत्मा होती है यह सारी के सारे चीज़ों उन्होंने उपनिशतों में लिख दी तो हमें वेदिक टेक्स्ट के बार में पढ़ा था रिगवेद तो वेदों के बार में पढ़ा था फिर लेटर वेदिक टेक्स्ट क्या थे उपनिशत जिनमें वेदों के बाद भी काफी सारे चीज़े ने लिखी गई थी और लाइफ मतलब जिंदगी क्या है, क्यूं है ये सब चीज़े समझ दे कि उसमें कोशिश करी गई थी तो six schools of Indian philosophy ये देखिए Indian philosophy के छे schools या फिर आप छे parts कह सकते हैं मतलब over centuries इंडिया के जो काफी intellectual exploration हुई है मतलब लोगों ने काफी कुछ सोचा है, काफी कुछ सोच करके चीज़े निकाली है और छे systems philosophy के बनाए है वशेशिक, नयाय, सांख, योग, पूर्वी मिमानसा, वेदान्त या फिर उत्तर मिमानसा वेदान्त को ही उत्तर मिमानसा कहते है तो यह देखिए, अब सिवसे एक्जाम में पूछे जाएगा मुश्किली है मतलब six class के लिए तो बाकी अगर competitive exam, UPSC बगर उसमें तो पूछा ही जाता है कि six Indian schools of philosophy क्या क्या है तो यह सारे के सारे नाम आप यात कर सकते है नाय वेशेशेख, सांख्यय, योग, मिमानसा और वेदान्त और six system जो है यह philosophy के उनके founders कौन-कौन है कौनाड, गौतम, कपिल, पतंजली, पतंजली योग, योग के है ना, योग के founder और जमिनी और व्यास respectively मतलब यह जो है वेशेशेख का system किसने बनाया है कौनड ने बनाया है, नयाय बनाया है गौतम ने, सांख्यय बनाया है कपिल ने, योग बनाया है पतंजली ने, पूर्वे मिमानसा बनाया है जमीनी ने और वेदान्त या फिर उत्तर मिमानसा बनाया है व्यास ने ठीक है यह जो philosophies हैं, आज भी हमारे देश में इनके उपर ही काफी ज़दा चचाय चलती रहती है German born British ideologist जो थे Frederick Max Miller has observed that six systems of philosophy were developed over many generations with contributions made by individual thinkers तो उन्होंने का ही जो share system थे न, philosophy के कई सदियों तक बने हैं, जैसे की ऐसे करके सबसकर यह आज आपने कुछ कहा, फिर आज के बेटे ने कुछ कह दिया, फिर उसके किसी friend ने कह दिया, फिर आपके उसके किसी बच्चे ने कह दिया तो इस तरीके से मतलब chain चलती रही कि अच्छा मिमानसा में ऐसा है, फिर लोगों ने उसके बारे में सोचा, उस पे और लिखा, लिखा, इस तरीके से चीजे आगे बढ़ती रही होंगी और आज हम लोग देखते हैं एक harmony, understanding of truth, although they seem distant from each other मतलब ये च्छे कीचे philosophy में एक समानता हमें दिखती है, बजाए कि ये काफी ज़ादा एक दूसरे से भिन भी है अब देखिए, आता है the wise beggar, एक और स्टोरी हमें बताई जाती है तो एक स्टोरी है wise beggar की, एक beggar ये कहां से हम लोगों मिलती है, ये कहानी उपनिशत से मिलती है, चंडोग ये उपनिशत से खाना और ये सारह के सारे शिष्टी ईष्वर की नहीं है? एक यूनिवर्सल सोल की नहीं है? सबकुछ इक इष्वर का ही तो है और जो मैं हूँ वो आप हो तो वो लोग कहते है वो है बलकुल जा है तो वो कहता है, बैगर इन दोलों से कहता अगर आप मुझे खाना नहीं दोगे, मुझे खाना देने से मना करोगे, तो आप उस यूनिवर्सल सोल को, यूनिवर्सल सोल जो एक शक्ती हर किसी में विद्यमान है, आप उसको खाना देने से मना नहीं कर रहे हो, तो यह कहते हैं, बिल्कुल सही बात है, और फिर यह खाना दे देते हैं बैगर को, तो वाइस बैगर की ये कहानी है, कुछ जितना आपके सलिबस के लिए इंपोर्टन निया, बस एक कहानी बताई गई है, हाँ, तो इसमें ये बताते हैं, यहां से अब देखते हैं, कि उपनिशत्स क्या है, उपनिशत्स में आत्मा और ब्रह्म के बा मतलब पास में बैठ कर लिखना, and the text contain conversations between teachers and students, और ही जो लिखा हुआ है, इसमें हम लोगों conversations मिलती हैं, बातचीत मिलती हैं, teacher के बीच में, और students के बीच में, अफन ideas were presented through simple dialogues, और बातचीत टाइप की होती है, और dialogues, simple से dialogues के form में, चीजों को समझाया जाता है, जातर उपनिशत thinkers जो थे आदमी हुआ करते थे, ब्रामन हुआ करते थे, या तो राजा होते थे, occasionally कभी-कभी women होती थे, अब यह important है, कौन सी women, गारगी, जो काफी famous एक women रही हैं, जिनोंने काफी जादा debates वगरा royal courts में हमें उनके देखने के लिए मिलती हैं, poor people को बहुत ही हम कम देखेंग women गारगी, और poor thinker वो भी बहुत कम होते हैं, सत्यकामा जबाला यह poor thinker थे, उपनिशदेख thinker थे बड़ काफी poor थे, who was named after his mother, उनकी mother के नाम पर इनका नाम रखा गया था, slave women जबाली, तो सत्यकामा जबाला, इन में काफी सतर desire थी कि सच्चाई की बारे में जाने, was accepted as a student by a ब्रहामन teacher named Gautam, तो Gautam एक ब्रहामन teacher थे, मतलब महात्मा बुध का नाम भी Gautam था, वो नहीं का लख टीचर थे, इन्होंने सत्यकामा जबाला को अपना एक student रख लिया था, और काफी जादा important thinker यह भी बने थे, Many of the ideas of openness were later developed by the famous thinker Shankaracharya, Shankaracharya के बारे में 7th class के जो लास्ट चप्टर से ना भक्ती movement वाला चप्टर से उसमें पढ़ा आये का शंकरचारा के बारे में, तो openness से हम लोगों को आत्मा के बारे में, ब्रहमा के बारे में, और बाकी सारे जो 6 schools of philosophy हैं, जैसे की सांख, योग, है न इन सब के बारे में, मिमानसा, उतर मिमानसा, पूरव मिमानसा वगेरा के बारे में हम लोगों को उप्टरिशत से पता लगता है, तो यह हमारा था इसमें, अब आगे देखते हैं, आगे आता है पनीनी, तो जितनी भी Sanskrit grammar लिखी है न, वो किस ने लिखी है? पनीनी ने और जसी कि मैढ्स के फॉर्मूलास होते है इसकी फॉर्म में इनोंने ग्रामर की फॉर्मूलास को बना कर कि हमें दिया था He used to write down the rules of the language in short formulas Around 3000 of them 3000 formulas के form में इन्होंने rules सारे के सारे grammar के बता दिये थे तो आप Janism वाला पार्टन हम लोग नेक्स वीडियो में देखते हैं कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएगा अच्छा लगा तो लाइक करिये चैनल को सब्सक्राइब करिये अपने फ्रेंस के साथ भी शेयर करिये और देखिये एक और हमारा चैनल है Learnerby Extra के नाम से उस पर हमने साइन्स कवर करी हुई है तो आप लोग को साइन्स देखनी है साइन्स का complete explanation आपको वहाँ पर मिल जाएगा तो वह चैनल भी आप सब्सक्राइब जरूर करियेगा Thank you